मैं गांदी भाई गांदी चेर्वेन सास्विरा पारूम संतर। मेरा सवाल सिर्थ देगी है जेहाद का अच्छुन में क्या है और जेहाद के नाम पे जम्मू कश्विर्ण है जो आज भूल खराबा हो रहा उसके उपर आपकी प्रभी क्रियाथा है। भाय साब ने एक बहुत एहम सवाल पुछा आज की तारीक में सबसे बदناम लवज इसलाम में है वह जिहाद और जिहाद के बारे में सबसे ज्यादा गलत पिमीएए। सिर्फ गैर मुसल्मानों को ने मुसल्मानों को भी अक्सल लोग समझते है कि जिहाद के मानी कोई भी मुसल्मान अगर जगडा कर रहा है लड़ाई कर रहा है चाहे जाती फाइदी के लिए हो चाहे अपने नाम के लिए हो चाहे जमीन के लिए हो चाहे पैसा के लिए वो है जिहाद जिहाद के माहनी यह नहीं कि कोई भी मुसल्मान कोई भी वज़े से लड़ाई कर रहा है चाहे माल के लिए हो चाहे नाम के लिए हो चाहे जगा के लिए हो जिहाद की माहनी वो अरबी लवज आता है जहदा से मानी जिद्दो जहद, to strife, to struggle इसलाम के पस्मंदर में जिद्दो जहद के मानी है अपने नफस से जिद्दो जहद करना evil inclination के against जो अपने नफस बुरे चीज़े चाता है अपने नफस के खिलाब जिद्दो जहद करने को कहते है जिद्द अगर आप माशरे को सुद्दानने के लिए जिद्दो जहद कर रहे उसे कहते है जिद्द अगर आप self defense में लड़ रहे है उसे कहते है जिद्द अगर आप operation के खिलाब जगडा कर रहे है उसे कहते है जिद्द जिद्द के मानी है जिद्दो जहद करना और अक्सर मीडिया में कहा जाता है जियात के मानी होली वार सिर्फ गहन मुसल्मान ने कई मुसल्मान में इंवर्टिट कॉमेंट में अपने आपको स्कॉलर समझते है जियात का तर्जुमा करते होली वार बिल्कुल गलत है होली वार अर्बी में हर्ब मुकदसा और ऎब कुरान मजीद उठा हो, कई भी قुरान मजीद में हर्ब कुर्ण मुकदशा नहीं लिखा है, जियाद के मानी Holy War नहीं है, पाग जंग नहीं है, ये लफ़ Holy War सबसे पहले इस्ते पहले मुस्लिमान क्या गया था Christian Crusaders के लिए, जब Christian Crusaders Christianity के नाम पे हजारों लोग का क्तल किये उसे कहते थे होली वार आज वो इस्तिमार रोड़ा है मुसल्मान के लिए जियाद डिसमीन होली वार आपने कहा कि कश्मीर में जो हो रहा है माना लड़ना जगड़ना क्या जियाद है अगर वो जिद्व जहत कर रहे है पुरान और हदीव के मताबिक अपने नफस के खिलाफ जो गलत चीज़ है उसके खिलाफ माशले को सुधानने के लिए तो वो सही जियाद है और जियाद दो किसम के होते हैं Только रहा होता है जियाद जो कुरान और हदीथ के मुताबक है दूसरा जियाद है जियाद फी सभी लिए शैतान तो शैतान के राह में जियाद करना जिद्व जहत कर रहे है माशे को बिगारने के लिए उसे कहते है जियाद फी सभी लिए शैतान हर मुसल्मान को करना चाहिए जिहाद सफी सबीलिल्ला, जिद्दो जहत, खुरान और सही हदीश के मताबिक कश्मीर में क्या हो रहा है महिने को इंटर्वियू लियाने उनका जो मैं प्रेस में सुनता हूँ, मैं इसके तैकिक नहीं किया हूँ सुरान में लिखा है, सुरे उजुरात में, सुरान नमर 49, आयत नमर 6 में जब भी कोई मालूमात आप तक पोच्छती है, उसकी तैकिक करो तीसरे को पोचाने के पहले मैं तैकिक नहीं किया हूँ, इसलिए कहने हैं सकता हूँ कुन सा जियाद है लेकिन ये जो लड़ने जगड़ने की बात हो रही है, जो लोग अकसर मुसल्मान को दोशी टहराते है मैं आपसे पूछने आचाता हूँ, क्या अपने माबारत पड़ी? माबारत में लड़ने जगड़ने के मंत्रा कुरान से कही गुला ज़्यादा है माबारत में लड़ने के श्लोक, मंत्रा कुरान मजी से कही ज़्यादा है भगवद गीता, भगवद गीता एक माबारत का हिस्सा है 18 जुज, 18 chapters, अनुशासन पर्व के जिसमें श्री क्रिश्टिन अर्जुन को एडवाईज देते है, समझाते है जब हम पढ़ते हैं, भगवद गीता, chapter number 1, मंत्रा number 43, उसे 46 तक के अर्जुन कहता है, अपने जो हत्यार है, जमीन पे रखके अर्जुन कहता है कि मैं इस मैदान जंग में निहत्ता मनने को पसंद करूँगा बनिजबत, अपने रिष्टेदारों से लड़ू और जगड़ा करूँगा चन श्लोक बाद, भगवद गीता, chapter number 2, verse number 2 और 3, श्री किशन कहते है, अर्जुन, how can you be so important, हिंदे में तर्जुमा करूँगा, आप नपुन सक कैसे बन गए, शत्रिया का धर्म है लड़ना, और आप अगर लड़ेंगे, तो आप जाएंगे स्वर्ग में, भाग्यवान है वो शत्रिया, भगवद गीता, chapter number 2, verse number 31, भाग्यवान है वो शत्रिया जिसको लड़ने का मुखा मिलता है, तो क्या भगवद गीता गलत है, इस पस्मंदर में हम जानते है, कि यहां श्री कृष्ण कह रहे अर्जुन से, हक के लिए लड़ो, मैं अगर गेक होंगा, कि भग अगर मैं ऐसा कहूंगा, कि श्री कृष्ण कह रहे अर्जुन से, रिष्टेदारों का गतल करो, तो यह शैतानी हरकत है, मैं तालिब इल्म हूँ, इसलाम और दिगर मधाइब का, मैं भगवद गिताब पढ़ चुका हूँ, इसका पस्मंदर यह है, श्री कृष्ण कह रहे कि हक के लिए, सच्चाई के लिए लड़ो, चाहे वो आपके रिष्टेदारों, तो सहिए, उसी का दिकर गुरान में है, जितने आयत अरून शूरी और जो इसलाम के एनिमीज है, जो कोड करते हों, पस्मंदर में, वो हक की लड़ाई है, जिस तरीकिते भगवद गीता, मा बारत में, कई जादा कुरान से जादा लड़ने की आयत है, तो इसी लिए जब पस्मंदर देखते पता चलता है, उस किताब में क्या लिखा गया है, तो इस पस्मंदर में, मैं भगवद गिता के साथ हूँ, जब वो कहते लड़ने के लिए, कि हक के लिए रिए रिष्टे के लिए हक की गवाई दो, हक के लिए विटनेस्ट अल्ला सुभान Alaska हुट चाहे वो अपने आप के खिलाफ हो, चाहे आपके वालदेन के खिलाफ हो, अमेर या गरीब, मतलब अगर गवाई देने के हक के लिए चाहे खुदकापी नग्सानों फिर भी हक की गवाई दो, तो अजय को कर दो दो